हेलो गाइस, वेलकम टो माई यूटूप चैनल, पोती बारेट मतो एक वीडियो टाओ दूटो लेंग्वेज होबे, पोत में बांगला, देन हिंदी, हलो गाइस, हर्बार की ताड़ा ये वीडियो दो लेंग्वेज़ में होने वाला है, पहले बेंगॉली में होगा, देन हि सीरीज टी थे, आपनी की की देखते पाए बें तार एक टी चोट्टो ओबर वीउ दिया दी, पोत में तो जारा कंप्यूटर एके बाड़े ही जाने ना, तादेर जोन नो एक टी भालो सीरीज होते चोले चे, काओन एक टा टाइम आमी हो कंप्यूटर हे बाड़े पड़े तो आप बेसिक धारोना दियार जुननों, मैं आपको एक छोटा सा ओभर वीउ दे देता हूं कि इस वीडियो में या फिर इस सीरीज में आपको क्या जानने को मौका मिलेगा, तो अगर आप पहली बार कंप्यूटर यूज कर रहे हों या फिर अपने नया नया कंप्यूट या लैप्टोप खड़ीदा है और आपको नहीं पता कि कैसे यूज करें कहां से स्टार्ट करें तो ये वीडियो अभी के लिए है अपनार अपना देर स्क्रीने एक टी फोटो देखते बच्छन तो अमरा शादानों तो कंप्यूटर बोलते नवाई तो डेक्स्टॉप अ बाट जेनारेली शादारानों तो डेक्स्टॉप कंप्यूटर बाल लैप्टॉप के कंप्यूटर हिसे बे धोड़ा हुए बाट आजकल फोन से फोनों एक्टी मेशिन और सेटाओ एक्टे कंप्यूटरें मोतों नी काच कोड़े बाट कंप्यूटर थेके ही मोबाईल ये अभिश्कार बोले धोड़ा हुए तो से खत्रे एक मीनी कंप्यूटरें मोध्यों फ्याला हुए ओके सो नेक्स नेक्स टोलो माउस माउसर बाट अपनार जाने नी बाट देखी ही थाग बेन तो एर तीन टी बटन शादानों तो दाखा जाए बाट एक टी चार नंबर अपनी जोधी कुनो कारों ने लाप्टप यूस कोरे थाकें थाले अपनार खात्तरे nut Rate lodge लैप्तो पे तो उनएके माउस यूस कोरे अपनी एक जोधी खोन लाट टोप यूसर हन efforts सो नतूं लापटप की ने थाकें था ले आपनार कंप्यूटर थाकबे उननतों तो अबर पुथो में एज जी निष्टा ये टाके बोला होए स्टार्ट बटन और बाकी एज टोटाल एरिया टाके बोला होए नीचे ब्लैक कालर एरिया टाके बोला होए टाक्स बार्ड ओके एकने आपनी जा टास्क यूस कोड़ बेन जामनामी योखोंन नोट खुले भोशे आछी तो स्टीकी नोट खुला आया आछे तो फ्रह जोनना i टास्क के डएक alone आपनी जा जा टास्क कोड़एन ऐ यथि मुत्द के आखानी यह ayion होएक चुसlike यूस्तप कालर नाट करें टास्क बाडे Google Chrome मेर आईकोन टा चोले एश चे ओके बटा मी यहाँनी क्लोस कोरबो देखुन चोले गालो आपनारा जोदी चान जे पोग्राम क्लोस कोरार पर आईकोन टा जाते ना जाए था हुले आपनारा जेटा कोटते पारें यहने क्लिक करूं अई देखुन पीन टू टास्क बाड क्लिक करार पर क्लोस करूं देखुन टास्क बाडे ते ऊडा दो एगा छे Google Chrome मेर आईकोन टा बाट आमार दाकार नहीं शोओ आमी आण्पीन को रदिछे दिन एटा हुच्छे श्टार्ट मेनू बास्टार्ट बटन एकाना चे सार्च बार विंडूस टेने एटा था के अपनार जो दिवींडूस 7 यूस कोड़े था के था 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 ले एई सार्च ऑप्शन ता अपनारा एई एडिया ही देखते पावे बार बेन छो फोरी श्टार्ट करा अिक आने था थे था के देन एइएं मर्या बेल से नारा थे था के те अरिबलां हुच्छे आमार फोटोशॉप इंस्टल कोड़ा या चे एलस्टेटर इंस्टल कोड़ा जो फो no क्यों में आपना देखते पाच्छेन ए ए स्टार्ट मैंनेजारे स्टार्ट एरिया स्टार्ट बटन एरिया थे तैस्क बाड़ेरय अंस्षह की आ सना मेस्ट आ स्टाक्याम है डitatingreci टीक icon जोदी आपनी कुनो कारोने first time computer किने ठाकें आर कुनो कारोने आपनी एई desk icon गुलो देखते पाच्छेन ना विजस कोड़े my pc बाग computer this pc, recycle bin ओके एई गुलो जोदी आपनी कुनो कारोने देखते ना पान एगुलो एई chrome phone गुलो इंस्ट्रल कोरार पर अटोमेटिकाली चुलाजबे लाइक आमी pubg इंस्ट्रल कोरे रहे ची ताई disk चुलाज़े चे बाट एई गुलो बाट इस pc जे आईकॉन एई आईकॉन गुलो जोदी आपनी देखते ना पान कुनो कारोने एई आईकॉन गुलो थाले की कोरबेन आमी देखाच्ची पुतमे एखाने जान देन सेटिंग्स देन एखाना पनी पार्सोनालाइजेशन देखते पाबेन एखाने आसर पर थीम्स एटा उइंडोस टेने ते याग मत्तरो ओके सो थीम्स अशर पर देखंग्स डेस्क आइकोन सेटिंग्स डेक्स्टोप आइकोन सेटिंग्स एखाने एशे देखंग्स आमार ओलेरी डी चेक करा आईजे ताही देखा जाच्च बड़ जोदी चेक ना करा तो देखा जे थोना ओके सो आमी control panel टाके check कोलाम एबंग apply कोड़े ok कोड़लाम धेन close कोलाम देखुन एकाने control panel ये आइकोन टा चोले इसचे देखे दी अपनी task बारे ते की की देखतेपाबएँ एकटात ओचे जेगुलो अपनी टास्क चंडाबएँ अपनार को राकेँ और मंची आपनार प्रोग्राम जेगुलो अंकोर रायाग मंसेगुलो refund Ay डेकते पाबएं देन ऊच्चे एकाने the battery पोजिशन बैटारीर हेल्थ जयुत आमी लैप्टप यूश करची देन वाइफाई देन साउंड डेट आन टाइम एटा चे नोटिफिकेशन एरिया विंडोस टेने ते याग मत्रो आछे एटाचे नोटिफिकेशन एरिया एछारा होच्चे पिक डेस्क जोदी आमी कुनाइक्टा फाइल एर ओप्शन खूले राखी आरे यार जोदी आमी कुनाइक्टा पोग्राम खूले राखी देन जोदी पीक एरियाई माउस ने जाई तो हाइड होए जाबे अटमेटिकली जैई माउस सड़ाबो तो आपर अना हाइड होए जाबे ओके तो एटाच्चे टास्क बारेर काज डेक्स बारे अल्रेडी आमी बोले द कीफावे चेंज क्रेंदे बोले और के ऐट वाल पेपर कीबाबे चेंज क्रेंद अपना धैर के ज्यतो आभले राले यपिफे ठर्ड बर पर्सोनलाबल यजेशन देन बैक्ग्राउंड जैख़न ऐखन अल्ना इक एकोलो बैक्ग्राउन अल्रैटी अमाज सेटा चाँ अम wallpaper folder देन आमी एक आखनते के जे को ना एक्ट आ वालपेपर नी एनी ते पाड़ी लाइक एटा एक आखनते के ये आभेंजर से रामी जोदी पिक्चर टा नी एबंग तारो पूर जोदी लेफ्ट क्लिक कोड़ी तो सेट एज बैक्ग्राउंड देखते बाने बैक्ग्राउंड चेंज होएगा चे ओके तो एचारा एजे माउस पॉइंट आटा चे एटाओ की भावे चेंज कोड़ें एटा मी आजीगे देखाच्छी ना नेक्स्ट वीडियो ये देखावो बट आजीगा मी जे गुलो देखाच्छी से गुलो चे कालर्स अपनी जोदी ख्याल कोड़े था केन ताहोले ये बार टी देखूं ब्लू कालरे होएगा चे ओके सो एटा चेंज कोड़ बनकोता थे के आपनी पार्सोनलाइजेशने जे लोगा आ एक्सट आप्साने ये देखों ब्लू सिलेक्ट को डा आएचे हमी ग्रिंजीन कोड़े खही सब्द्रेट्रास रढ़ेगा चिये को भाई खही सब्देखों ब्लू हडे थेकों ब्लू होड़ेगा चे ओके ये थरा चे थीम्स थीम्स ऑ Ann Tumb возв थीम से एर एक्चली अपनी एखेने पावेनाच चे color, sound, mouse, cursor okay, desktop icon ने एर settings आमी अलेडी देखिये दीची start button, start button है actually अपनी की-की show कोड़ बेन अपना start button एरिया थे शे गुलो देया चे most use, most used app आमी एगुलो आंचेक कोड़े ही रेखे ची देन कुण-कुण folders देखा जावे, folders अचे एई एरिया एई जे एरिया अटा जेखाने settings बाव अमार profile icon देखा जाच्छे शेखाने, शेखान कार जोननो एटा तो आमी जोदी downloader बटन टा चेक कोड़े देन music देखुन एकने add होएगा चे डाउनलोड एबं music देन आमी जोदी videos add कोड़े देखुन videos add होएगा चे ओके, सो एक हांते का आपनी चाहिले एगुले चेंज कोड़े पारें आपनार प्रोजोन होनु जाई देन taskbar, taskbar auto hide जाई टा जोदी आपनी आपनी automatically hide कोड़े देन taskbar automatically hide होएगा लोगा देन अमी बट आमार एटा अतोटा प्रशन दोनाई काजे आशे ना, सो अमी एटा अंचेक कोड़े राखी next video जेगुला आपना देर के आमी देखाबो शेगुला हच्चे, wordpad की भावे यूज कोड़ेन बा आदार्स आरो जे धरने एप सोए था के Google Chrome बा जाबोती यो जिनीस की भावे कुनो पोग्रम इंस्टाल कोड़ेन एटू जेट अपना देर के देखाबो बट एटा जस्ट फास्ट वीडियो शीलो अपना देर के आक्टा बेसिक धरोना देयार जोननो एटा स्टार्ट थेके बेसिक पोज़न तो शॉप धरोने नौलेज आमी देवो बाट आप आतो तो एटा स्टार्टिंग सो एकड़ो मी स्टार्ट थेके स्टार्ट कोड़ेशी आप लोग अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर जो पिक्चर्स देख रहे हैं वो काफी तरह के कंप्यूटर को दिखा रहा है ज्यादा तर कंप्यूटर्स लोग या तो PC यानि की desktop यानि की laptop को समझते हैं लेकिन notebook, hybrid, tablet यानि की यहां तक की आपके smartphone को भी computer के अंदर ही गिंती किया जाता है क्योंकि वो भी computer की तरह ही काम कर सकता है उसके अंदर भी processor है, RAM है, apps इंस्टॉल होते हैं यानि की program से इंस्टॉल होते हैं तो भी एक तरह का computer है लेकिन हम यहां पर Microsoft Windows जिसमें use होता है यानि की PC और laptop के बारे मे ही बात करेंगे अब mouse को तो पहचानते ही होंगे जिसमें तीन बटन होते हैं एक left click के लिए, right click के लिए और तीसरा scroll के लिए और चौथा बटन जो होता है वो hide होता है जो scroll को press करने से होता है ठीक है आज कल आपको काफी तरह के mouse देखने को मिल जाएंगे ज्यादातर जो हो तो कोई बात नहीं, facility सेम होता है तो अगर आपने नया नया laptop खरीदा है या फिर laptop के उपर काम सीख रहे हो या फिर laptop यूज कर रहे हो या desktop भी यूज कर रहे हो तो आपके पास Windows 10 होगा तो ये वीडियो Windows 10 के उपर ही है लेकिन Windows 7 और XP में लगभग सेम सेटिंग्स ही होता है अब लोग आप मेरे mouse pointer को follow कीजिए ये जो है इसे कहते start button Windows 7 और XP में कुछ इसी तरह का होता है और ये जो black type का पटी है या पता नहीं क्या कहेंगे नीचे की तरफ ये है task bar यहाँ पर जो भी आप task या program चलाते हो वो यहीं पर दिखाया जाता है जैसे कि sticky notes on है तो उसका दिखा रहा है कि task bar में दिखा रहा है या फिर ये जो folder मैंने on किया था on करके रखा है उसका भी दिखा रहा है तो ये task bar है यहाँ पर सभी task चलते हैं ये example के तोर पर अगर आगर आगर मैं google chrome का आईकोन करता हूँ तो देखिए task bar में google chrome का icon आईकोन आगया आप देख सकते हैं और जैसे ही मैं program को close करूँगा यानि कि google chrome को यानि कि browser को इसे browser भी बोलते हैं तो देखिए icon चला गया close करते ही लेकिन आप चाहते हैं कि program close करने के बाद icon ना जाए तो आपको सरफ इतना करना है कि left click करने के बाद ये देखिए pin और फिर close कर दीजे program तो close हो गया लेकिन icon रहे गया ठीक है लेकिन मुझे icon की जरूरत नहीं है फिलाल सो मैं close कर देता हूँ icon हटा देता हूँ unpin करके ये जो start button है इसको click करने से या फिर keyboard पर start button वाला button प्रेस करने से एक start menu area open होता है और देख सकते हैं और ये जो search button है window 7 में उपर की तरफ होता है लेकिन यहां पर task bar में ही दिया गया है और आपको पता है कि power button slip button कहा होता है तो ये सब मैं नहीं दिखा रहा हूँ अगर नहीं भी पता है तो आप देख सकते हैं okay so यहां यह जो start menu है यहां पर programs जो भी अपने install किया हुआ है बो दिखाया जाता है बो यहां पर रहता है जैसा कि मैंने photoshop illustrator यह सारे चीज़े install करके रखा है तो यहां पर दिखा रहा है google chrome या और भी सारे जो भी मैं software use करता हूँ वो यहां पर दिखा रहा है ताकि मैं यहीं से open कर सकता हूँ आप गर आप click करेंगे तो program open हो जाएगा ठीके तो फिलाल मैं इसे close करता हूँ और task bar मैंने दिखा दिया है और इसके ऊपर का जो हिस्सा होता है task bar के उपर का जो हिस्सा होता है बाकी का जो हिस्सा है यहाँ पर icon है उसे desktop area कहते है ठीके इसे desktop area कहते है और मैं select करके भी दिखा रहा हूँ आप देख सकते हूँ और इसे कहते icons desktop icons अगर किसी वज़ा से यह this PC या recycle bin icon नहीं दिखा रहा बाकी जो icon से बो install करने के बाद आपको दिखेंगे लेकिन यह सारे जो icon है बाकी सारे जो icon है यह काम के काफी काम के icons है अगर किसी वज़ा से नहीं दिख रहा तो कहां से इसे आप अपने desktop पर लाएंगे मैं अभी दिखाता हूँ जैसे कि मैंने PUBG और Chrome इंस्टाल किया है तो वो desktop में दिखा रहा है लेकिन बाकी सारे चीज़े इंस्टाल ही रहते हैं अगर किसी वज़ा से आपके desktop पर नहीं है तो आपको simply जाना है settings में settings में जाने के बाद personalization अब please मेरे mouse को follow कीजिए और उसके बाद आपको जाना है themes Windows 7 में भी लगवक एक ही settings है लेकिन थोड़ा बहुत अलग है और आपको जाना है desktop icon settings पर और यहां पर आप check कर दीजिए computer और result के बिनको जो already मेरे check है तो desktop में भी है लेकिन मैं confirm करने के लिए control panel को check कर देता हूँ और apply करने के बाद ok तो आप देख सकते हैं यह है हमारा control panel का icon task bar के बारे में तो मैं already थोड़ा बहुत बता चुंका हूँ लेकि बाकी का चीज़े भी देख लीजिए एक तो यह search का option दूसरा है task icon जो भी icon और आप देख सकते हैं date, time, यह change करना भी मैं आपको सिखा दूँगा लेकिन फिलाल और यह जो है, यह notification area यह Windows 10 में ही स्रेफ होता है 7EI XP में नहीं है 8 में भी नहीं है और यहाँ पर है desktop pick icon मैं दिखाता हूँ यह क्या काम करता है कोई भी program मान लीजिए आप इस तरह से open करके रखे हैं तो जैसे ही आप अपने mouse pointer को रुकिया हाँ तो जैसे ही आप अपने mouse pointer को यहाँ पर ले जाएंगे देखिए गाइब हो गया यानि कि hide हो गया तो यह उस कम में आता है काफी अच्छा option है और close कर दीजिए इसे अगर आपको नहीं पता कि wallpaper कैसे change करते हैं या colors कैसे change करते हैं तो obviously settings पर जाएए personalization फिर से एक बार हाँ यह रहा तो इसके बाद यहाँ पर देखिए काफी सारे wallpaper मैंने already select करके रखा था तो मैं एक select कर देता हूँ पहले बाले कोई देखिए wallpaper change हो गया लेकिन और भी एक आसान सा तरीका है आप कोई भी एक photo को open कीजिए जैसे कि मेरा यहाँ wallpaper है काफी सारे wallpaper से तो मैं कोई भी एक wallpaper choose कर लेता हूँ इस बाले में इस folder के अंदर हाँ यह वाला यह Avengers वाला मैं select कर लेता हूँ और left click करने के बाद set desktop background so आपका background इमें change हो जाएगा इसके लावा काफी सारे options है जैसे की colors change करने का option और अब themes में भी जाकर देख सकते हैं लेकिन मैं पहले colors दिखा देता हूँ तो colors actually कहा का change होगा यह हर जगा का color change तो नहीं करता लेकिन आपके start menu area और यह जो उपर का heading का blue वाला colors का जो था वो मैं change कर देता हूँ देखिए यहाँ पर blue color select हो रखा है तो मैं green कर देता हूँ maybe green ठीक रहेगा फिलाल के लिए तो जैसे देखिए select किया तो यहाँ पर green change हो गया लेकिन मैं फिर से एक बार blue कर देता हूँ मुझे hulk वाला color कुछ खास पसंद नहीं तो मैंने blue कर दिया तो ऐसे आप colors change कर सकते हो मैं एकदमी basic चीज़े दिखा रहा हूँ फिलाल लेकिन बाद में advanced चीज़े भी दिखाऊंगा तो यहाँ से आप background, cursor, color सब कुछ change कर सकते हो मैं आपको दिखाऊंगा कि mouse का cursor यानि कि वो arrow भाला point कैसे change करते हैं वो भी दिखाऊंगा लेकिन सबसे पहले यह जो start भाला option है यहाँ पर आप कौन कौन से चीज़े add करना चाते हो start menu में या कहीं और वो सारे चीज़े आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा मैं folder वाला option दिखा देता हूँ यह देखे start menu के अंदर यहाँ पर जितने भी सारे folders दिख रहे settings, photos या मेरा profile icon वो सारे चीज़े यहीं से add किया गया है तो अगर आप और भी कुछ चीज़े add करना चाते हैं तो मैंने कुछ file add कर दिये जैसे कि music, download folder और videos वाला भी add कर देता हूँ तो देखेए videos आ गया और भी है मुझे और चीज़ों की जरूरत है नहीं तो मैं select नहीं कर रहा हूँ आप अपने जरूरत के हिसाब से add कर लीजिए यहाँ पर tax bar automatically hide हो जाएगा जैसे कि मैंने check कर दिया लेकिन यह मुझे ज्यादा अच्छा नहीं लगता मेरे जरूरत की नहीं है तो मैं इसे uncheck कर देता हूँ लेकिन आप check कर सकते हैं अपने जरूरत के हिसाब से और भी कहीं सारे options है जो मैं आपको धीरे धीरे दिखाऊंगा मैं आपको आज का एक basic सा overview दे देता हूँ और भी क्या क्या जानने को मिलेगा मैं आपको wattpad यूज करना सिखा दूँगा अगर आपको नहीं पता या Microsoft के और भी जीतने भी सारे चीज़े है उसका basic सारे चीज़े दिखा दूँगा या फिर program install करना डेड़ वगरा change करना या और भी कहीं सारे चीज़े आपको दिखा दूँगा अब सीख लेना यहां से आपको कहीं कोई जाने की जरूरत नहीं है एकदम घर में फ्री बैटे घर पे बैटे बस अपने फोन को अन कीज़े YouTube अन कीज़े मेरे चैनल को सार्च कीज़े या मेरे चैनल को सबसे पहले तो सबस्क्राइब कर लीज़े ताकि आपको सार्च करने की जरूरत न पढ़े और बेल आइकोन को भी दबा दे ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे क्योंके मैंने अपने चैनल पर काफी सारे वीडियो शेयर करके रखा है आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर या मेरे YouTube चैनल पर तो आपको काफी सारे चीजे यहां से सिखनों को मिल जाएगा लेकिन शर्त बस एक ही है आपको थोड़ा सा सब्सक्राइब करना होगा थोड़ा सा कमेंट करना होगा लाइक करना होगा ताकि मुझे मोटिवेट मिले ओके तो आज का वीडियो बस इहीं तक प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले मैं फिर आउंगा किसी और टॉपिक के अंदर या फिर इसी टॉपिक के एक अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी ओके बाई